तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे बिना पनीर के पनीर की सब्ज़ी, वो भी दाल से, जो कि इसके आगे पनीर की सब्ज़ी भी फीका लगेगा। और ये कोई खाने में जितना टेस्टी है, बनाना उतना ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ जो है हमने चने की दाल को दो घंटे के लिए भिगो करके रख दिया था तो ये अच्छे से जो है फूल गया है। तो अब जो है इसे हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे सभी दाल को ग्राइंडिंग जार में डाल दिया है। साथ में हमने यहाँ दो हरी मिर्ची और चार पाँच कली लहसुन इसमें डालेंगे। साथ में जो है यहाँ कलर के लिए यहाँ थोड़ा हल्दी डालेंगे और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे। अब यहाँ जो है हम एक चम्मच फ्रेश दही इसमें हम डालेंगे और इसे हम पीस लेंगे दरदरा। तो देखिए हमने दाल को जो है अच्छे से पीस लिया है और अब हम दाल को साइड कर देते हैं। यहाँ पे जो हमने एक भगोना लिया है और इसमें हम प्याज डाल देंगे, साथ में एक टमाटर डालेंगे। अब इसे हम कपड़े से जो है ढक देंगे और इसमें हम हाफ़ गिलास जो है पानी डालेंगे। तो देखिए इसमें हमने पानी डाल दिया है। अब जो हमने दाल पीसा था उसे इस कपड़े पर फैला देंगे। तो पानी जब भी आप डालें तो जब आप कपड़ा भगोने पे बाँध दें उसके बाद ही इस पे पानी डालें। तो देखिए हम इसे 10 मिनट के लिए जो है स्टीम करेंगे ढक करके। तो देखिए 10 मिनट के बाद जो है ये हमारा अच्छे से बन गया है। तो इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो देखिए ठंडा हो गया हो और ये कितना अच्छा से बन गया है। और इधर जो हमने मसाला तैयार कर लिया था तो यहाँ तेल गरम होने के लिए रख दिया है। अब इसमें हम तेज़पत्ता डाल देंगे। साथ में हमने जो टमाटर प्याज की प्यूरी बनाई थी वो इसमें डालेंगे और एक चम्मच यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। और मसाले को जो है अच्छे से अब हम भूनेंगे, जिससे कि मसालों का कच्चापन जो है अच्छे से निकल जाए। तो देखिए हमने मसाला अच्छा से भून लिया है तो अब इसमें हम सभी सूखे मसाले डाल देंगे, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर। और यहाँ फ्लेवर के लिए जो है एक चम्मच हम यहाँ काश्मीरी लाल मिर्ची डालेंगे, इससे जो है हमारी सब्ज़ी में बहुत अच्छा कलर आता है। अब यहाँ पर हम भुना जीरा और काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और मसालों को अच्छे से हम पकाएँगे जब तक कि इसमें से ऑयल अच्छे से सेपरेट ना हो जाए और हमारे मसालों में से एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे, तब तक मसालों को पकाएँगे। तो जब तक हमारा मसाला पक रहा है तब तक हम अपना जो हमने दाल का जो बैटर बनाया था वो देख लेते हैं। तो देखिए ये कितना आसानी से कपड़े से निकल गया है, बिल्कुल भी नहीं चिपका है। तो अब इसे आप जिस शेप में काटना चाहें उस शेप में इसे आप काट सकते हैं।
तो देखिए हमने यहाँ पे जो इसे शेप दिया है, जैसे हमने पनीर को काटते हैं, उसी तरीके से हमने इसे शेप दिया है। तो देखिए यहाँ दाल का पातरा जो था, उसे हमने पनीर का शेप में काट लिया है और ये देखिए ये कितना स्पॉन्जी बना है और कितना सॉफ्ट है, बिल्कुल पनीर के जैसे। तो चलिए यहाँ जो है हमारा मसाला भी अच्छे से भून गया है और तेल जो अच्छे से सेपरेट हो गया है। तो अब यहाँ पर हम हाफ़ गिलास इसमें पानी ऐड करेंगे और मसालों को पानी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए हमने मसालों को पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब यहाँ हम हाफ़ गिलास पानी और डालेंगे। तो अब यहाँ साथ में हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और सब्ज़ी मसाला डालेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करके उबाल आने देते हैं। तो देखिए हमारी सब्ज़ी में जो है अच्छे से उबाल आ गया है। तो अब यहाँ पर जो हमने पनीर तैयार किया था, उसके टुकड़े जो है हम सब्ज़ी में डालेंगे। तो देखिए हमने सभी पनीर को जो है ग्रेवी में डाल दिया है। अब इसे हम दो मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पे पकने देते हैं। तो देखिए अब हमारी सब्ज़ी जो है बन करके तैयार हो गया है। तो अब इसे आप गर्मा गर्म रोटी, चावल, पराठा के साथ सर्व करें। तो अगर ये रेसिपी आप सबको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें कि रेसिपी कैसी बनी है। धन्यवाद।